देवरिक शेत्र में एक संसनी खेज मामला सामने आया है जहां एक 40 वर्षिय महिला को बिजली के खंबे से बांद कर मार पीच की गई यहां घटना पडोसियों द्वारा अंजाम दी गई वही इस पूरी घटना का विडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है बताय जा रहा है कि मामली विवात को लेकर इस घटना को अंजाम दिया गया महिला को रस्ती से बिजली के खंबे से बांद कर पीटा गया घटना का नाम राधारानी रजग बताय जा रहा है वही डायल हंड़िट की पहुँचने के बाद महिला को छुडाया गया गटना में घायल महिला को देवरी के सामुदाइक स्वास्तिकेंदर में भरती कराया गया है यहां गटना गौर जहामर थानाक्षेतर के पटना खुर्द के बताई जा रही है पूरे मामले को लेकर पुलिस ने चार आरूपी जिसमें अरविंद विश्वकर्मा, रोहित, दिनेश, चंद्रेश के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है सभी आरूपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है अच्छा पूरणा रही तो हम सब्दी काट रही था, जो दिल्ह या रही चेश भीकर पहुंद, विश्वकर्ट के अरूपियों कारा रही आर उसना, शोह भार रही है प्रक्तव गाई। यह आखमा मार है किस चीज से बात कि मारा पुर बलीगे खमा कि मारा सौनाम मर अरगा जब उनने छोड़ी अरगा हूं पुर्फ नाम किया है रादारा निya नाम किया है रादा रानी जाती रादा सब्सक्राइब प्रक्राण में हम लोगों ने सुबा ही गोर्ज हमार मेंस में ततकल एफाई और दर्ज करी है सभी आरोपी गिरफतार है पुलिस के पास है पर इसमें आगे विवेशन जा रही है और विदानी कर रही है की जा रही है